नमस्कार, मैं हूं दिव्या और आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार की बेटी Sudha Kumari ने अपने व अपने परिवार वालों के साथ साथ बिहार का नाम भी अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रोशन किया है। Sudha Kumari की उम्र 41 वर्ष होते हुए भी उन्होंने साबित कर दिया कि उम्र मायने नहीं रखता, केवल जज्बा होना चाहिए कुछ कर दिखाने का। Sudha New Zealand से वापस Patna Airport पर पहुंची और सभी ने बड़े ही धूमधाम से उनका स्वागत किया। उनके स्वागत में उनके परिवार वाले भी मौजूद थे। सभी के खुशी के ठिकाने नहीं थे। Sudha ने अपने जीत का श्रेय अपने परिवार वालों को दिया। आपको बता दें कि Sudha का एक बेटा भी है जिसकी उम्र 10 वर्ष है। बेटे का नाम दिव्यांशु है। दिव्यांशु ने बताया कि वह भी अपने माँ के जैसे ही खिलाड़ी बनना चाहता है और अंतर्राष्ट्रीय मंच पर नाम रोशन करना चाहता है। उसे बैडमिंटन में दिलचस्पी है। Sudha Kumari के पति का नाम अभिषेक घोष है। अभिषेक ने बताया कि जब Sudha New Zealand पहुंची तो उनके पैर में कुछ परेशानी होने के वजह से उन्हें लग रहा था कि वो शायद खेल भी नहीं पाएंगी, लेकिन उनके पति और उनके परिवार वालों ने उन्हें हताश नहीं होने दिया और पूरे जोर और शोर से उनका हौसला अफजाई किया। Sudha के जीतने पे काफ़ी खुशी जताई और कहा कि जब तक शरीर साथ दे तब तक Sudha ऐसे ही बिहार और भारत का नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऊंचा करे। आपको बता दें कि Sudha Kumari की यह आठवीं अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता थी। वर्ष 2003 में उन्होंने जूनियर वर्ल्ड में ब्रॉन्ज मेडल भी जीता था। वर्ष 2008 में उन्होंने Tashkent Asian powerlifting championship में ब्रॉन्ज मेडल जीता और 2009 में Pune commonwealth powerlifting championship में गोल्ड और फिर 2011 में Commonwealth powerlifting और बेंच प्रेस चैंपियनशिप लंदन में पांच गोल्ड मेडल जीता। आपको बता दें कि New Zealand में कॉमनवेल्थ सीनियर चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था, जहां Sudha ने अपने नाम चार गोल्ड और एक सिल्वर मेडल किया। Sudha Bihar सरकार के जल संसाधन विभाग में कार्यरत हैं। Sudha Kumari ने अपने जीत से बता दिया है कि बिहार की बेटियां किसी भी मामले में पीछे नहीं, चाहे वो गृहस्थी हो, शिक्षा हो या खेल का मैदान। बिहार की कई ऐसी बेटियां हैं जो बिहार में आने वाली बेटियों की रोल मॉडल बन चुकी हैं, चाहे वो शारदा सिन्हा और मैथिली ठाकुर के गाने हों, लोकसभा की पहली महिला स्पीकर मीरा कुमार हो, एवरेस्ट फतेह करने वाली निरुपमा पांडे हो या खेल के मैदान में Sudha Kumari. खैर, और कहां कहां तक बिहार के हुनरबाज बेटियों के नाम गिनवाए जाएं। बिहार की बेटियों ने हर जगह अपने हुनर से अपना लोहा मनवाया है और आगे भी ऐसे ही बिहार को और पूरे भारत को अपने हुनर से गौरवान्वित करती रहेंगी। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।